Good morning student, 12th accountancy का आज हम एक नया chapter शुरू कर रहे हैं, एडमिशन ऑफ ए partner, एक साझेदार का फर्म में प्रवेश। मैक्सिमम इस क्वेश्चन में न्यूमेरिकल है, थ्योरेटिकल पोर्शन बहुत कम है, लेकिन फिर भी एक छोटा मोटा है आज का, वो हम बता रहे हैं ताकि कोई एक आध नंबर का क्वेश्चन इनसे पूछ लिया जाए। तो सबसे पहले फर्म में नए साझेदार की आवश्यकता। एक फर्म में नए साझेदार की कभी न कभी आवश्यकता होगी। जब हम एक फर्म में कार्य कर रहे हैं तो हमें, हम जितने भी partner हैं ए बी सी, हम किसी और को नया इसलिए बुलाएंगे कि हमें उसकी आवश्यकता है। तो उसकी आवश्यकता क्यों हो सकती है? सबसे पहला क्वेश्चन तो ये है कि जब हम दो तीन चार पाँच जितने भी व्यक्ति मिलकर बिजनेस कर रहे थे तो एक नए partner की हमें आवश्यकता क्यों हुई? उसमें सबसे पहला क्वेश्चन है, जब व्यवसाय के विस्तार के लिए अधिक पूंजी की आवश्यकता हो, जब व्यवसाय के विस्तार के लिए अधिक पूंजी की आवश्यकता हो तो हम एक नया partner बनाते हैं। कि हमने तो जो अपनी पूंजी थी ए बी सी जितने भी हैं तीनों ने तो अपनी पूंजी लगा दी, यानी और अधिक कैपिटल चाहिए, यानी और अधिक पूंजी चाहिए, तो एक एक नए पार्ट व्यक्ति को partner बना लेंगे, क्योंकि जब वो फर्म में आएगा तो अपने हिस्से की कैपिटल लेकर आएगा और हमारी पूंजी की आवश्यकता पूरी हो जाएगी। नेक्स्ट पॉइंट है, जब व्यवसाय के संचालन के लिए किसी योग्य एवं अनुभवी व्यक्ति की आवश्यकता हो। जब हमें अपने बिजनेस को ऑपरेट करने के लिए, बिजनेस को चलाने के लिए किसी एक योग्य व्यक्ति और अनुभवी व्यक्ति की ज़रूरत है, हमारे पास वो योग्यताएं नहीं है जो उस बिजनेस को चलाने के लिए चाहिए, तो हम उस व्यक्ति को क्या करेंगे, उस व्यक्ति को partner बना लें, हमें उस व्यक्ति की प्राप्ति हो जाएगी। उसके बाद है, यानी कि पहला कंडीशन है अगर पूंजी की ज़्यादा आवश्यकता हो, दूसरी बार किसी योग्य व्यक्ति की आवश्यकता हो, तीसरा है किसी प्रभावशाली व विख्यात व्यक्ति को साझी बनाकर यानी साझेदार बनाकर व्यवसाय की ख्याति व प्रतिष्ठा में वृद्धि की जाए। दूसरा है कि किसी प्रभावशाली, किसी विख्यात यानी किसी प्रसिद्ध व्यक्ति को हम अपने बिजनेस में मिला लें जिससे हमारे बिजनेस की गुडविल में वृद्धि हो जाए, हमारी ख्याति बढ़ जाए। उसके बाद किसी योग्य कर्मचारी को प्रोत्साहित करने के लिए साझेदार बना लिया जाए, या मान लीजिए हमारा बिजनेस किसी एक, एक या दो योग्य कर्मचारियों के ऊपर टिका है, योग्य वर्कर के ऊपर टिका हुआ है, तो कहीं हमें डर रहेगा कि कर्मचारी बिजनेस को छोड़ कर ना चला जाए, तो हम क्या करेंगे, उसे प्रोत्साहित करने के लिए partner बना लेंगे कि वो हमारे बिजनेस में रहे। तो यानी कुल मिला के चार का पांच कारण ये बनते हैं जिनकी वजह से हमें एक नए partner की ज़रूरत होती है। तो पहला है जब अधिक पूंजी की आवश्यकता हो, किसी योग्य व्यक्ति की आवश्यकता हो, किसी प्रतिष्ठित व्यक्ति को मिलाना हो ताकि गुडविल में वृद्धि हो जाए, और किसी योग्य कर्मचारी को प्रोत्साहित करने के लिए साझेदार बना लिया जाता है। अब साझेदार के पर के प्रवेश से फर्म का पुनर्गठन। जैसे ही साझेदार, नया साझेदार हम फर्म में प्रवेश करेंगे तो क्या होगा, मान लीजिए पहले दो साझेदार थे ए रेशियो बी, यानी दो अनुपात थे, अब तीसरा शामिल कर लिया तो कितने हो जाएंगे, तीन हो जाएंगे। अगर पहले तीन है तो फिर कितने हो जाएंगे, ए बी सी डी कितने हो जाएंगे, चार। तो यानी सीधी सी बात है, उनके बीच में जो पहले जो अनुबंध था दो व्यक्तियों के बीच, दो व्यक्तियों के बीच जो अनुबंध था वो समाप्त हो जाएगा और नया अनुबंध लागू हो जाएगा। नया अनुबंध मतलब कॉन्ट्रैक्ट, पुराना कॉन्ट्रैक्ट खत्म, नया कॉन्ट्रैक्ट शुरू। अगर उन्हें पुराना कॉन्ट्रैक्ट खत्म और नया कॉन्ट्रैक्ट शुरू तो क्या हो जाएगा? साझेदारी का पुनर्गठन। यानी सिंपल भाषा में जो पहले जो साझेदारी संलेख था, साझेदारी संलेख, साझेदारी संलेख मतलब पार्टनरशिप डीड, वो खत्म हो जाएगा और नया पार्टनरशिप डीड लागू हो जाएगा। पुराने पार्टनरशिप डीड का खत्म होना और नया पार्टनरशिप डीड लागू होना, यही क्या कहलाता है? साझेदारी का पुनर्गठन। यानी कि नए साझेदार के प्रवेश के समय साझेदारी संलेख बनाना होता है। यानी जैसे एक नया पार्टनरशिप एडमिट होगा तो हमें एक पार्टनरशिप डीड बनाना होगा, क्योंकि जो पुराना था, जो पुराना था वो तो खत्म होगा, एक्सपायर हो जाएगा जैसे ही एक नया partner आया। और भारतीय साझेदारी अधिनियम इकतीस की धारा एक के अनुसार कोई नया साझेदार अभी प्रवेश किया जा सकता है जब पुराने वाले दोनों या तीनों या पांच जितने भी पहले साझेदार वो सभी एग्री हों, वो सभी, वो सभी राजी हों, यानी कि वो सभी सहमत हों, वो सभी सहमत होंगे पुराने साझेदार, तो ये एक नए व्यक्ति को हम partner बना सकते हैं। उसके बाद है अगर नया साझेदार फर्म में प्रवेश करता है, अगर एक नया partner हमारे लिए, हमारी फर्म, जैसे मान लीजिए हमारी फर्म थी, हम दो व्यक्ति थे ए और बी, नया व्यक्ति आ गया सी, तो सीधी सी बात है वो जो सी आएगा वो दो चीजें लेकर के आएगा, एक तो कैपिटल, नहीं, पहला पॉइंट था पूंजी के लिए, कैपिटल के लिए तो उसे बुला ही रहे हैं, तो एक तो कैपिटल लेकर के आएगा अपने हिस्से की, और दूसरी क्या लेकर के आएगा, गुडविल ले आएगा अपने हिस्से की, जो फर्म की गुडविल की वैल्यूएशन की जाएगी। यानी नया partner तो क्या ले आएगा, एक तो कैपिटल ले आएगा और एक गुडविल, इनके बदले क्या लेगा वो शेयर इन प्रॉफिट, वो शेयर इन प्रॉफिट लेगा, लाभों में हिस्सा लेगा, जब आगे फर्म को जो लाभ होंगे उनमें हिस्सा लेगा, और उस लाभों में नए में हिस्सा लेगा। और ओल्ड partner को क्या फर्क पड़ेगा, उन, उन्हें वो अपने लाभ का यानी कि सैक्रिफाइस करेंगे, सैक्रिफाइस ऑफ प्रॉफिट, वो अपने हिस्से के लाभों को कुछ त्याग करेंगे। दो व्यक्ति हैं, दोनों थोड़ा थोड़ा लाभ इसी को देंगे आगे, यानी कि वो सैक्रिफाइस ऑफ प्रॉफिट करेंगे। अब देखिए जब एक नया साझेदार फर्म में प्रवेश करता है तो किन किन की हमें आवश्यकता पड़ती है, कौन कौन से काम करने पड़ेंगे। नंबर एक, profit sharing ratio. Profit sharing ratio, नया प्रॉफिट शेयरिंग लाभ विभाजन अनुपात नया बनाना पड़ेगा।
गुडविल की वैल्यूएशन करनी पड़ेगी, हमें फर्म की ख्याति निकालनी पड़ेगी कितनी होगी। एक तो नया लाभ हानि अनुपात, गुडविल की वैल्यूएशन करनी पड़ेगी, रिवैल्यूएशन करना पड़ेगा। जो असेस्ड और लायबिलिटी है उनका रिवैल्यूएशन करना पड़ेगा। रिवैल्यूएशन का अर्थ होता है पुनर्मूल्यांकन, उनका दोबारा देखी जाएगी कि कितनी कीमत है, बुक्स में लिखे उतने की असेस्ड लायबिलिटीज हैं या नहीं है। उसके बाद संचयों संचय एवं संचित लाभों का लेखांकन व्यवहार, जैसे लास्ट chapter में भी हमने बताया था कि रिजर्व यानी कि जर्नल रिजर्व, हमारे पास जो रिजर्व है, रिजर्व और रिजर्व प्रॉफिट जो पहले से फर्म में बैलेंस शीट में लाभ हानि दिखाए गए हैं या कोई जर्नल रिजर्व कैपिटल रिजर्व दिखाए गए हैं, उनका लेखांकन व्यवहार किया जाएगा। और उसके बाद साझेदारों की पूंजियों को नए लाभ विभाजन अनुपात में समायोजित करना। जो कैपिटल है, कैपिटल एडजस्ट अगर कहा जाए तो adjusted in profit sharing ratio, यानी कि जो कैपिटल है उसे लाभ विभाजन अनुपात में एडजस्ट किया जाएगा। नए partner पर ये करेंगे, प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो निकालेंगे, गुडविल की वैल्यूएशन करेंगे, असेस्ड और लायबिलिटी का रिवैल्यूएशन करेंगे, रिजर्व और रिजर्व प्रॉफिट है उनकी एंट्री करेंगे, यानी उन्हें डिस्ट्रीब्यूट कर देंगे ओल्ड partner में। और capital adjusted, capital adjusted in profit sharing ratio, और जो पूंजी अगर क्वेश्चन में कहा जाए तो जो पूंजी होगी उसे लाभ विभाजन अनुपात में एडजस्ट कर देंगे। और इसमें हमें एक नया प्रॉफिट तो निकालना होगा, ये बता दें प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो, एक न्यू प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो भी कैलकुलेट करना होगा। Thank you.